सबसे बड़ा पार्ट ये था कि हम चाहते थे कि यहां के बच्चे यहां के जो लोगे वो इसको खुद करें ताके उन्हें सामाज आए और वो रिलेट कर पाएं इस जगा के साथ मेरा नाम सब्रीना अश्रफ है मैं आर्केटेक्ट कम प्लानर हूं स्मार्ट सिटी में यह प्लेसमेकिंग का इनिसिशेटिव आच्छली थ्रूआउट इंडिया हो रहा है तो कश्मीर की जो सिटी इसको थोड़ा डैवलप किया जाए डैगोरेट किया जाए और में ली यही परपस था कि थोड़ा जैसे जंक्शन से उन पर थोड़ा इंट्राइक्टिव स्पेस और रेक्सिंग स्पेस बन जाए तो उसी वाएसे आज हम यहां पर आर्ट को प्रम कर आप देखना चाहेंगे तो वहां बिल्कुल उस एज पर हमने शिकारा बोट रखी है जो कि अपना ट्रेडिशनल शिकारा है उसके अराउंड वी हाव लोटस हमने डल लेक का कॉंसेप्ट वहां पर क्रियेट किया है यहां पर आप देख सकते हमने पत्जड का जो आटम स रिजन होता है उसका कॉंसेप्ट जो बच्चों ने यहां क्रियेट किया है और कुछ हमने ऐसी पाब्लिक स्पेस गेम्स और जिसे यहां पर निचेस का बनाया और यहां पर स्नेक्स अन लेडर्स आप देख सकते तो इस बेटर कि बच्चों के लिए है और लोग जो है वह कश्मीरी में आप कहते हैं तो यह रियूसेबल मेटीरियल को लेके किया गया है जिसमें समसी का बहुत बढ़ा रोल है आप देख सकते यह एक रीजन है जहां पर ज्यादा ओफिस वाकर है तो एक रिलेक्सिंग स्पेस हमें मिलनी चाहिए यहां पर यहां पर लोग उतर के किया है इर्द गिर्द पूरा तो यहां पर आकर एक रिलेक्स थोड़ा मिलता है मेंटली इंसान को विजुली अगर आप देख सकेंगें तो अभी भी आपको पता चलेगा कि थोड़ा रिलेक्स हो रहा है बंदा यहां पर तो में इशू हुई था में कॉस यही था बनाने क सिरिनगर सुमर्शुक्ति के ताहत शहर के सड़गों को जो है रंगीन बनाने का काम शुरू किया गया है इसकी कड़ी जो है शेर कश्मीर पारा के बाहर देखने को मिल रहा है यहां पर मुक्तलिफ कॉलिजियों से स्टूड़न्स आये हैं और वो यहां पर इस काम को अंज ठाखा गया है बच्चू के लिए जो है manif का भी छावर मकर में बनाया है इन्होंने जिसमय चेस और सपड्री जैसे घेम क्योंकि लगातार कोविड की महामारी से जो है बच्च घर में पड़े जिमें जहनी तना जब जादा बढ़ गाया है उनको यहां पर अपनी other family